सो हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. So दोस्तों एंड आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को एक बहुत बड़ा गुड न्यूज देने वाला हूं। दोस्तों स्टेट बैंक के जितने भी ग्राहक हैं सभी के लिए एक बहुत बड़ा गुड न्यूज आया है। सो दोस्तों एंड क्या गुड न्यूज है वो मैं आगे आप लोग को वीडियो में बताऊंगा। सो दोस्तों आपको वो गुड न्यूज के बारे में जानने के लिए आपको वीडियो में एंड तक बने रहना होगा। दोस्तों आप यदि इस वीडियो में एंड तक बने रहेंगे तो फिर आपको एक बहुत बड़ा गुड न्यूज मिलेगा यदि आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में एफडी कराने का सोच रहे हैं तो। सो दोस्तों एंड सो दोस्तों and state bank of India के तरफ से एफडी को लेकर के एक बहुत बड़ा अपडेट आया दोस्तों। एंड क्या आया सारा कुछ आज की इस वीडियो में आप लोग को बताऊंगा। एंड, एंड दोस्तों स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में यदि आप फिक्स डिपॉजिट कराते हैं तो फिर आपको कौन सा एफडी प्लान में अपने रुपया के इन्वेस्ट करना है जिससे आपको एक अच्छा खासा रेट ऑफ इंटरेस्ट हासिल होगा। तो दोस्तों एंड यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों मैं यहाँ पे sbi के ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन कर लिया हूँ। सो दोस्तों एंड वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोग से एक ही रिक्वेस्ट है कि अभी तक जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों सब्सक्राइब कर दे एंड बेल आइकन घंटी को प्रेस कर दे। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मैं यहाँ पे नीचे आता हूँ। नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कि है डोमेस्टिक टर्म डिपॉजिट। दोस्तों देख सकते हैं domestic term deposit below R S two crore interest rate revise W E F सत्ताईस बारह दो हज़ार तेईस। यानी कि दोस्तों स्टेट बैंक ने अपने ग्राहकों के लिए सत्ताईस तारीख को रिवाइज एफडी में किया, किया है। सो दोस्तों एंड क्या एफडी में रिवाइज किया है आज की इस वीडियो में आप लोगों को पता चलने वाला है। सो दोस्तों आपको करना है क्या, आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका जो एफडी का टेबल है वो ओपन हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं इस प्रकार का आपका एफडी का टेबल ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं यदि आप सात दिन से पैंतालीस दिन तक फिक्स्ड डिपॉजिट कराते हैं तो जनरल पब्लिक को पहले जो रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता था वो यहाँ पे मिलता था थ्री पॉइंट जीरो जीरो परसेंट। लेकिन दोस्तों अभी स्टेट बैंक ने अपने ग्राहकों के लिए point five zero percent rate of interest बढ़ा दिया गया। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं पहले three point zero zero percent rate of interest मिलता था, लेकिन दोस्तों अभी यदि आप फिक्स डिपॉजिट कराते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में तो three point fifty percent rate of interest मिलेगा। सो दोस्तों एंड आप यदि सीनियर सिटीजन हो तो पहले आपको three point fifty percent rate of interest मिलता था, लेकिन अभी four point zero zero percent rate of interest मिलेगा। सो दोस्तों एंड उसके बाद यहाँ पे मैं नेक्स्ट बात करता हूँ कि आप यदि छियालीस दिन से एक सौ उनासी दिन तक फिक्स डिपॉजिट कराते हैं तो जनरल पब्लिक को पहले मिलता था फोर पॉइंट फिफ्टी परसेंट, लेकिन दोस्तों अभी मिलेगा फोर पॉइंट सेवेंटी फाइव परसेंट। सो दोस्तों एंड उसके बाद यदि आप सीनियर सिटीजन हैं तो फिर आपको मिलेगा फाइव पॉइंट ट्वेंटी फाइव परसेंट। दोस्तों पहले आपको मिलता था फाइव परसेंट, लेकिन अभी स्टेट बैंक ने आपको five point twenty five percent rate of interest देगा। सो दोस्तों एंड उसके बाद है यहाँ पे एक सौ अस्सी दिन से दो सौ दिन तक। दोस्तों आप यदि पहले एक सौ अस्सी दिन से दो सौ दस, दो सौ दस दिन का फिक्स डिपॉजिट कराते थे तो five point twenty five percent rate of interest पहले जनरल पब्लिक को दिया जाता था, लेकिन दोस्तों अभी यदि आप फिक्स डिपॉजिट कराते हैं तो five point seventy five percent rate of interest general public को मिलेगा। तो दोस्तों एंड आप यदि सीनियर सिटीजन हो तो फिर सीनियर सिटीजन का रेट ऑफ इंटरेस्ट पहले मिलता था सेवन पॉइंट सेवेंटी फाइव परसेंट, लेकिन अभी मिलेगा 6.25 परसेंट। सो दोस्तों एंड उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट बात करते हैं कि 211 दिन से आप यदि एक साल का फिक्स्ड डिपॉजिट कराते हैं तो जनरल पब्लिक को पहले मिलता था 5.75 परसेंट, लेकिन अभी मिलेगा 6.00 परसेंट। सो दोस्तों एंड आप यदि सीनियर सिटीजन है तो सीनियर सिटीजन को पहले मिलता था 6.25 परसेंट, लेकिन अभी मिलेगा 6.50 परसेंट। तो दोस्तों एंड नेक्स्ट यहाँ पे मैं बात करता हूँ दोस्तों कि आप यदि एक साल का फिक्स्ड डिपॉजिट कराते हैं, एक साल से दो साल का अंदर यदि आप फिक्स्ड डिपॉजिट कराना चाहते हैं तो जनरल पब्लिक को मिलेगा 6.80 परसेंट। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं एक साल से दो साल का जो एफडी प्लान है उसमें कोई चेंज नहीं किया। उसमें पहले भी जनरल पब्लिक को 6.80 परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता था और अभी भी 6.80 परसेंट ही रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। तो दोस्तों एंड सीनियर सिटीजन को पहले मिलता था 7.30 परसेंट और अभी मिलेगा 7.30 परसेंट ही रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। यानी कि दोस्तों एक साल का फिक्स डिपॉजिट यदि कराते हैं एक साल से दो साल तक तो फिर इसमें कोई बदलाव नहीं किया गया। सो दोस्तों एंड उसके बाद यहाँ पे मैं बात करता हूँ दोस्तों दो साल से तीन साल का। दोस्तों दो साल का, दो साल से तीन साल का यदि फिक्स डिपॉजिट कराते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में तो जनरल पब्लिक को पहले मिलता था seven point zero zero percent और अभी भी मिलेगा seven point zero zero percent. So दोस्तों एंड सीनियर सिटीजन को पहले मिलता था सेवन पॉइंट फिफ्टी परसेंट एंड अभी भी मिलेगा आपको सेवन पॉइंट फिफ्टी परसेंट ही रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। आने की दोस्तों इसमें भी कोई बदलाव नहीं किया है। सो दोस्तों नेक्स्ट यहाँ पे देख लेते हैं तीन साल से पाँच साल का यदि आप फिक्स डिपॉजिट कराते हैं तो पहले मिलता था जनरल पब्लिक को 6.50 परसेंट, लेकिन अभी मिलेगा 6.75 परसेंट। यानी कि दोस्तों तीन साल से पाँच साल का यदि आप फिक्स डिपॉजिट कराते हैं तो 0.25 परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे ज़्यादा आपको मिलेगा। सो दोस्तों एंड उसके बाद यहाँ पे सीनियर सिटीजन को पहले रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता था 7.00 परसेंट और अभी मिलेगा 7.25 परसेंट। सो दोस्तों एंड नेक्स्ट यहाँ पे मैं बात करता हूँ लास्ट में जो कि है पाँच साल से दस साल तक। दोस्तों देख सकते हैं पाँच साल से दस साल का फिक्स्ड डिपॉजिट यदि अभी आप कराते हैं तो फिर आपको 6.50 परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल मिलेगा। तो दोस्तों एंड पहले भी आपको 6.50 परसेंट ही रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता था और अभी भी 6.50 परसेंट ही रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। तो दोस्तों एंड आप यदि सीनियर सिटीजन हो और आप यदि पाँच साल से दस साल का फिक्स्ड डिपॉजिट कराते हैं तो 7.50 परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट पहले मिलता था और 7.50 परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट अभी भी आपको मिलेगा। यानी कि दोस्तों इसमें भी कोई बदलाव नहीं किया गया। तो दोस्तों एंड उसके बाद यहाँ पे दोस्तों देख लेते हैं सबसे बड़ी अपडेट जो कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का सबसे बड़ी अपडेट है, जो कि मेरे जितने भी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के जितने भी व्यूअर है सभी लोग मुझे कमेंट कर सकते हैं कि sir state bank of India के तरफ से जो 400 दिन का जो स्पेशल एफडी प्लान था उसको 2024 में डिसकंटिन्यू कर देगा या, या फिर उस प्लान को रहने देगा। तो दोस्तों एंड अब मैं यहाँ पे आप लोग को बता देता हूँ दोस्तों जो कि 400 दिन का जो स्पेशल एफडी प्लान है उस एफडी प्लान को अभी तक डिसकंटिन्यू डिसकंटिन्यू नहीं किया दोस्तों। उसका जो वैलिड है अभी उसका वैलिड बढ़ा दिया, उसका जो अभी वैलिड दिया है दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं the scheme will be valid till thirty first March 2024। यानी कि दोस्तों 400 दिन का जो स्पेशल एफडी प्लान है जो कि अमृत कलश के नाम से जाना जाता है, उस एफडी प्लान में आप यदि इन्वेस्ट करते हैं तो थर्टी फर्स्ट मार्च 2024 तक इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। ये जो एफडी प्लान है वो अभी भी जारी रखा है। सो दोस्तों एंड आज की इस वीडियो में इतना ही। सो दोस्तों एंड वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना। साथ ही साथ अभी तक जो, जो मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों सब्सक्राइब कर दो एंड बेल आइकन घंटी को प्रेस कर दो। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई वीडियो के साथ, कुछ नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।